हेलो फ्रेंड्स, तो गाइस इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कटिंग लेंथ ऑफ stirrups. तो क्या होता है कि कटिंग लेंथ ऑफ stirrups निकालने के अलग अलग तरीके हैं, अलग अलग मेथड है, यानी कि हर civil engineers cutting length of stirrups थोड़ा अलग अलग तरीके से निकालता है, उसमें क्या क्या कंसिडर करता है और क्या क्या नहीं करता है, वो सारी चीज़ मैं इसमें बताने वाला हूँ। और इसको मैं इस एग्जाम्पल के जरिए कैलकुलेट करके बताने वाला हूँ कि इसके हिसाब से कटिंग लेंथ ऑफ stirrups कितनी होने वाली है। तो गाइस इस वीडियो में आप एंड तक बने रहे। तो चलिए गाइस फिर शुरू करता हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं लिख देता हूँ गिवन डाटा। इसमें सबसे पहले हो जाएगा कॉलम की साइज। तो साइज इसकी यहाँ पे दी गई है 230 बाय 300 की साइज है कॉलम की, ये हो गया। इसके बाद यहाँ पे दिया गया है dia of stirrups. Dia of stirrups use करना है इसके अंदर 8 एम एम का, ये जो stirrups है इसके लिए। और कवरिंग लेना है 25 एम एम का, यानी कि हर तरफ से 25 एम एम का कवरिंग रहेगा इसके अंदर। और हुक भी इसमें लेना है 10D, यानी कि 10 इंटू डी, यानी जो डी है ये डाया ऑफ बार हो जाएगा। तो ये है गिवन डाटा, इसके अकॉर्डिंग हम निकालेंगे कटिंग लेंथ ऑफ stirrups. तो उसका फॉर्मूला क्या होता है, किस तरीके से हम निकालेंगे वो मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पे जो इसका फॉर्मूला रहेगा वो रहेगा, ये इसका फॉर्मूला है कटिंग लेंथ निकालने का stirrups के लिए। अब मैं आपको समझाता हूँ क्या है, कैसा मैंने लिखा है यहाँ पे। टू इंटू ए, यानी कि ये जो ए की जो लेंथ है, तो ये जो तो ये तो ओवरऑल लेंथ है, लेकिन ये जो ये जो है ये दोनों तरफ से कवरिंग छोड़ के ये वाली लेंथ है, ए वाली लेंथ, इसलिए मैंने यहाँ पे ए लिखा है। टू टाइम ऑफ बी, यानी कि ये जो पूरा ये ओवरऑल लेंथ है, इसमें जो दोनों तरफ से कवरिंग छोड़ के ये जो बी की लेंथ आती है वो ये रहेगा बी। अब यहाँ पे है टू इंटू टेन डी, ये है हुक की लेंथ। अब हुक यहाँ पे ये है, यहाँ पे one and two, two hook है यहाँ पे, और हुक हमें लेना है टेन डी, तो यहाँ पे टू इंटू टेन डी हो गया। अब यहाँ पे हमें माइनस कर रहे हैं थ्री इंटू टू डी। अब यहाँ पे थ्री क्या है, थ्री है ये जो बैंड है, वन टू थ्री, ये थ्री टाइम नाइन्टी डिग्री पे बैंड हो रहा है, इसलिए हम यहाँ पे टू डी माइनस कर रहे हैं। और यहाँ पे आप देखेंगे माइनस है टू इंटू थ्री डी, यानी कि टू हुक है यहाँ पे, और यहाँ पे 135 डिग्री पे बैंड हो रहा है, इसलिए यहाँ पे थ्री डी कर रहे हैं। यानी कि क्या होता है कि जब भी हम किसी भी स्टील को बैंड करते हैं तो वो थोड़ा स्ट्रेच होता है, इलोंगेट होता है, वो थोड़ा लंबा हो जाता है, जिसकी वजह से हम एक्यूरेट आंसर निकालने के लिए हमें उसको माइनस करना पड़ता है। अगर 45 डिग्री बैंड करेंगे तो वन डी माइनस करेंगे, 90 डिग्री बैंड करेंगे तो टू डी माइनस करेंगे, 135 डिग्री बैंड करेंगे तो थ्री डी माइनस करेंगे। ये इसके फॉर्मूले में आता है। तो अब इसके अकॉर्डिंग हम आंसर निकालेंगे। अब हम इसका आंसर निकालते हैं।
टू इंटू ए, ए क्या है ये, यहाँ पे हमने देखिए कि कवरिंग है 25 mm, यानी कि दोनों तरफ से 50 mm हो जाएगा। तो 230 में से 50 माइनस कर देंगे तो ए की वैल्यू मिल जाएगी, वो हो जाएगा 180। तो यहाँ पे हम लिखेंगे 180, फिर प्लस करेंगे टू इंटू बी। अब बी क्या है, बी में से 25 25 यहाँ से माइनस कर देंगे तो यानी 50 माइनस हो जाएगा 300 में से, तो ये बचेगा 250, ये हो गया। प्लस टू इंटू टेन डी। अब डाया ऑफ बार यहाँ पे हमने हमें यूज करना है एट एम एम का, तो यहाँ पे एट लिख देंगे। अब minus three into two D, अब डी क्या रहेगा एट, यहाँ पे two into three into D, D क्या है एट एम एम। तो ये हमने फॉर्मूले में वैल्यू पुटअप कर दिए। अब सिंपली हम इसको कैलकुलेट कर लेंगे तो इसका आंसर आएगा nine to four M M. इसको अगर हम मीटर में भी कन्वर्ट कर सकते हैं तो ये हो जाएगा zero point nine two metre. तो इस तरीके से हमने निकाले कटिंग लेंथ ऑफ stirrups, इस stirrups की कटिंग लेंथ निकाल दिए। अब क्या होता है, अब मैं वेरिएशन बताता हूं अलग-अलग इंजीनियर्स की। अगर हमें सिर्फ साइट पे कैलकुलेट करना है कि हमें सिर्फ स्टील की क्वांटिटी मंगानी है कि कितनी स्टील लगने वाली है साइट पे इस चीज़ के लिए, तो क्या होता है कि समटाइम यहाँ पे जो हम माइनस कर रहे हैं ना टू डी थ्री डी, तो वहां पे क्या होता है कि दोनों का कॉमन लेके ना सब में टू डी ही माइनस करते हैं, थ्री डी माइनस नहीं करते हैं। और, और फिर समटाइम क्या होता है कि ये चीज़ को माइनस ही नहीं करते हैं, सिर्फ इतना, इतना ही करके आंसर निकाल लेते हैं और इसका ही कटिंग लेंथ निकालते हैं। तो ये अलग-अलग तरीका है अलग-अलग इंजीनियर का। यहाँ पे एक्यूरेसी के लिए क्या होता है कि पता होना चाहिए इंजीनियर्स को कि जब भी हम बेंड करते हैं तो two D three D minus करना पड़ता है हमें, तो वो मैंने यहाँ पे बता दिया आपको। और आपको मैं एक और चीज़ बताता हूँ कि जब भी हम ये जो ए की लेंथ और बी की लेंथ निकालते हैं ना, तो कोई कोई इंजीनियर्स क्या करते हैं पता है, यहाँ पे ना half of dia of bar भी माइनस करते हैं हर तरफ से, तो आंसर में ज़्यादा फर्क नहीं आता है, लेकिन वो अलग-अलग इंजीनियर के हिसाब से वो, वो कैसा निकालते हैं उसके ऊपर डिपेंड करता है। तो वो भी मैं आपको निकाल के बता देता हूँ और बताता हूँ कि कितना डिफरेंस आता है। जैसे कि मैं यहाँ पे आपको बता दूं अदर वे करके, अब यहाँ पे मैं क्या हो जाता है, क्या हो जाएगा कि जैसे कि हमने इसकी लेंथ निकाले 180 आया, तो यहाँ पे हाफ ऑफ डाया माइनस कर देंगे, यहाँ पे हाफ ऑफ डाया माइनस कर देंगे, यानी कि यहाँ से 4 यहाँ से 4 8 माइनस हो जाएगा। तो ये जो 180 है तो ये हो जाएगा टू इंटू वन सेवेंटी टू हो जाएगा बस। और ये हो जाएगा 250 में से 8 माइनस कर देंगे तो ये हो जाएगा टू फोर्टी, टू फोर्टी टू हो जाएगा, और बाकी सब वैसा ही रहेगा।
जब इसको आप कैलकुलेट करेंगे तो इसका आंसर आता है 0.89 मीटर। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये आया था 0.92 मीटर, ये 0.89 मीटर, यानी कि अगर आप डिफरेंस की बात करें तो सिर्फ 32 mm का डिफरेंस आता है। तो ये अलग-अलग इंजीनियर पे डिपेंड करता है कि वो किस तरीके से कैलकुलेट करें। तो इस तरीके से आप कैलकुलेट कर सकते हैं कटिंग लेंथ ऑफ stirrups का। तो गाइस अगर आपने यहाँ तक देख लिए तो मैं आपको इसमें बताने वाला हूँ कि अब यही चीज़ को मैं एक्सेल पे किस तरीके से हम कैलकुलेट करेंगे वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ। तो नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कि एक्सेल में किस तरीके से कटिंग लेंथ ऑफ stirrups निकालेंगे। तो आई होप गाइस आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, तो इसे लाइक कर दे, शेयर कर दे, और आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर दे। तो चलिए गाइस फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।